हेलो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो का टॉपिक है चेंज ऑफ जेंडर, यानी कि जेंडर में mesculine से feminine जेंडर में कैसे चेंज करेंगे उसके कुछ रूल्स है जो कि आज हम आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो पहला रूल है जो कि रूल नंबर वन है हम लोग का, क्या है, by a change of words. Words के चेंज कर कर हम लोग mesculine से feminine में कैसे चेंज करेंगे ये हम लोग आज की वीडियो में देखेंगे। तो mesculine ये रहा हम लोग का कैटेगरी। mesculine वाला कैटेगरी मीनिंग होता है जो पुरुष वाला कैटेगरी है, यानी कि जो मेल वाला कैटेगरी है that one. और feminine मतलब होता है फीमेल वाला, या फिर जिसको हिंदी में स्त्रीलिंग बोलते हैं। तो पहला वर्ड है बैचलर। बैचलर का feminine क्या हो जाएगा, मेड। ये हो गया चेंज। ये रूल हमें पहले ही हम हेडिंग दे दिए हैं कि इसमें चेंज ऑफ वर्ड्स रहेगा, यानी कि जो वर्ड्स है mesculine में उसका feminine में पूरी तरह से चेंज हो जाएगा, कुछ भी तरह का रिलेशन या कॉमन हम लोग को नहीं मिलेगा। नेक्स्ट वर्ड हम लोग का बोर। बोर का हो जाएगा शो। नेक्स्ट है बॉय, इसका अपोजिट हो जाता है girl, right. Next is brother, इसका तो पता ही है कॉल्ड सिस्टर। बक का हो जाएगा डो। बुल का चेंज हो जाएगा काउ में। कोल्ट का चेंज हो जाता है फिली। डॉग का हो गया आपका बिच। ये आ, क्या बोलते हैं mesculine में है यानी कि मेल है, और बिच जो मीनिंग है डॉग का ये feminine में हो गया। डार्क का ये mesculine में है तो डार्क का क्या हो जाएगा, डक, राइट, हो गया। और कुछ वर्ड्स है जिसको हम लोग इसी वाले रूल में चेंज कर सकते हैं इजीली। ड्रोन का क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा चेंज। फ्रायर का क्या हो जाएगा, नन में चेंज हो जाता है। जेंटलमैन, जेंटलमैन जो हो जाएगा वो है lady. Okay, more some words are there like horse. ये सब हम लोग uh, बच्चे में पढ़े होंगे, बट ऐसा होता है ना कि हाँ बस यही होगा यही होगा करके रॉन्ग हो जाता है हम लोग का। तो यहाँ पे कुछ है जो वर्ड्स हम लोग को हेल्पफुल होगा एग्जाम के समय में। हस्बैंड का भी, हस्बैंड का वाइफ हो जाएगा। लॉर्ड का क्या हो जाएगा चेंज हम लोग का mesculine में, लेडी। मैन का क्या चेंज हो जाएगा, विमेन। मैन का चेंज हो जाएगा विमेन। नेफ्यू, नेफ्यू का चेंज हो जाएगा आपका नीस। सर का हम लोग को पता है जो feminine वाला पार्ट होता है वो है मैडम।
नेक्स्ट इज स्लवेन, इसका चेंज हो जाएगा स्लट। स्लवेन का, अ, feminine में हो जाएगा स्लट। स्लवेन मतलब होता है वो पर्सन जो लापरवाही से काम करता है, तो इसका feminine में भी स्लट का मीनिंग क्या हो गया? फूहर, फूहर। और स्लवेन का मीनिंग क्या हो गया? वो द पर्सन हु, वो पर्सन जो लापरवाही से काम करे। नेक्स्ट वर्ड है हम लोग का सन का डॉटर हो जाएगा feminine में। स्टैग जो है उसका क्या हो जाएगा? हिंड हो जाता है। नेक्स्ट है स्वैन, स्वैन का चेंज हो जाएगा निम्फ। निम्फ मतलब क्या होता है? अप्सरा। ओके, अंकल का हो जाएगा aunt. Next is wizard, wizard का क्या हो जाएगा? विच। यहाँ पे जो वर्ड है विजार्ड, इसका मीनिंग क्या होता है? The meaning of the wizard is जो जादूगर होता है, और विच मतलब होता है जो डायन, यानी कि जो जादूगर है उसका ऑपोजिट क्या, अ, माने फीमेल क्या पर्सन क्या हो जाएगा? विच। और यहाँ पे स्टेग और यहाँ पे हिंड है, राइट। तो स्टेग मतलब होता है हम लोग को पता ही है, बारहसिंगा वाला जो हिरन होता है दैट वन, राइट, हो गया। और यहाँ पे स्वेन का निम्फ हो गया। स्वेन का हिंदी मीनिंग होता है गरेड़िया। गरेड़िया यानी कि that which is opposite to the nymph, यानी कि अप्सरा। अब हम लोग चलते हैं रूल नंबर टू की ओर। क्या बोलता है हम लोग का rule number two? Rule number two, what is this? By adding, मतलब एक वर्ड को ऐड करके हम लोग एक फेमि-, अ, mesculine से feminine में चेंज कर सकते हैं। तो क्या है देख लेते हैं। सबसे पहली बात तो पहला जो इसमें मतलब दो ठो कैटेगरी है इसके अंडर भी, एक है प्रीफिक्स, यानी कि हम लोग प्रीफिक्स को ऐड करके क्या करेंगे, mesculine से feminine में चेंज करेंगे। तो यहाँ पे बाय एडिंग अ प्रीफिक्स, मतलब ये वाला रूल से अभी हम लोग चलेंगे, तो mesculine से feminine में कैसे चेंज करेंगे। जो वर्ड है पहला वो है बिल्ली गोट, बिल्ली, अ, बिल्ली गोट जो कि mesculine में है और नैनी गोट जो कि feminine में है। तो इसमें कौन सा चेंज हो रहा है? प्रीफिक्स मतलब ही हो गया जो आगे वाला वर्ड रहेगा ना उसको चेंज किया जाएगा, या फिर उसमें कुछ चेंजेस या नया वर्ड ऐड होगा। तो बिली गोट, गोट तो सेम ही रहा, बस चेंज कौन हो गया? बिली, यानी कि जिसका हो गया नैनी में। Next word is buck rabbit. अब सिंस हम लोग कौन सा प्रोसेस में चल रहे हैं अभी, बाय एडिंग द प्रीफिक्स, प्रीफिक्स यानी कि प्रीफिक्स में वर्ड को चेंज करके नया वर्ड को ऐड करना है। प्रीफिक्स मतलब आगे वाला वर्ड, राइट। तो क्या हो जाएगा, बक रैबिट का क्या हो जाएगा, डो रैबिट। ये हो गया हम लोग का mesculine से feminine में चेंज। अब है कॉक स्पैरो, कॉक स्पैरो का क्या चेंज हो जाएगा, हेन स्पैरो। वैसे भी हम लोग, अ, बहुत बार देखे हैं कि कॉक का चेंज जो होता है वो हेन में ही हो जाता है। Okay, next, uh, come to the next word, he goat. इसका क्या चेंज हो जाएगा, शी गोट में गया। नेक्स्ट इज जैक ऐश, क्या हो जाएगा, शी ऐश, राइट। अब है मैन सर्वेंट, जो, अ, पुरुष यानी कि मैन, अ, सर्वेंट होता है उसका क्या हो जाएगा? मेड सर्वेंट में चेंज हो जाएगा। डन। नेक्स्ट है हम लोग का by a change of suffix, यानी कि इससे पहले हम लोग क्या कर रहे थे, प्रीफिक्स में चेंज करके, अ, प्रीफिक्स का वर्ड जो है उसको चेंज करके हम लोग नया feminine बना रहे थे। अब क्या करेंगे, सफिक्स को चेंज करके नया वाला feminine वर्ड जो है हम लोग, अ, बनाएंगे। तो ये हो गया हम लोग का mesculine से feminine. ओके, तो पहला वर्ड क्या हो गया हम लोग का, ग्रैंड फादर, ये हम लोग हो गया पहला वर्ड। तो ये तो mesculine में है, इसको हम लोग feminine में कैसे करेंगे, ग्रैंड मदर, इसका चेंज हो गया। इसमें क्या चेंज हुआ, जो सफिक्स है, सफिक्स मतलब पीछे वाला जो है उसको चेंज करेंगे, उसमें नया वर्ड ऐड करेंगे, यानी कि फादर का मदर हो गया। नेक्स्ट वर्ड हम लोग का क्या है, ग्रेट अंकल। ग्रेट अंकल का क्या हो जाएगा, ग्रेट आंट हो जाएगा चेंज। ओके, नेक्स्ट है लैंडलॉर्ड। लैंडलॉर्ड हम लोग बहुत बार देखे हैं, जो मतलब, अ, बड़े-बड़े मकान के मालिक होता है उनको लैंडलॉर्ड बोला जाता है। तो ये हो गया क्या, लैंड लेडी। नेक्स्ट वर्ड है हम लोग का पीकक। पीकक का क्या हो जाएगा, P, अ, C O C K, peacock का क्या हो जाएगा, पी हेन। नेक्स्ट वर्ड क्या है, सर्वेंट मैन। सर्वेंट मैन का क्या चेंज हो जाएगा, servant maid. Okay, servant man का सर्वेंट यानी कि नौकर जो कि, अ, मेल में है, और यहाँ पे ये रहा फीमेल वाला, अ, जो नौकर वाला वर्ड है, जैसे नौकरानी, दैट वन। अब यह है वाशरमैन। वाशरमैन का क्या हो जाएगा, वाशर वीमेन। ओके, तो यहाँ पे कुछ चार्ट्स है ये वर्ड्स का जो हम लोग को कंफ्यूज कर देता है कि इसका प्रीफिक्स चेंज करें सफिक्स चेंज करें। तो यहाँ पे मैंने कुछ शॉर्ट लिस्ट कर दिया है। अब चलते हैं हम लोग, अ, रूल नंबर थ्री की ओर। क्या है वो, by adding E S to the masculine. Masculine में अगर हम लोग ई एस ऐड कर देते हैं तो हम लोग को mesculine से feminine में चेंज करने का जो वर्ड है वो मिल जाएगा। तो पहले यहाँ पे mesculine का ये कैटेगरी है और ये क्या हो गया, ये feminine का कैटेगरी हो गया। डन। तो पहला वर्ड क्या है, ऑथर। ये हम लोग का पहला वर्ड रहा। क्या बोला गया ऊपर में रूल में कि ई एस को ऐड कर दीजिए, राइट। तो हम लोग करते हैं, क्या हो जाएगा, ऑथर एस। ये हो गया ऑथर का feminine वर्जन। अब क्या है, बैरन। बैरन का क्या हो जाएगा, बैरन एस, ये बोला गया था। नेक्स्ट इज जायंट। जायंट का क्या चेंज हो जाएगा, जायंटेस।
Another word is god. God का क्या चेंज हो जाता है? गॉडेस। यहाँ पे डबल डी इसलिए यूज़ हो गया है, ये जो डी था इसका डबल डी इसलिए यूज़ होगा क्योंकि कोई भी कॉन्सोनेंट रहता है उसके ठीक पहले अगर कोई ववेल रहता है तो जब हम लोग उसको प्लूरल में या फिर feminine में चेंज करते हैं तो उस समय डबल कॉन्सोनेंट का यूज़ होता है। Next word is heir. Heir का क्या हो जाएगा? हेयरेस। हेयर मतलब क्या होता है? उत्तराधिकारी। तो जो फीमेल में उत्तराधिकारी होंगे उनको हम लोग हेयरेस बोलेंगे। होस्ट हो गया होस्ट, इसका क्या हो जाएगा? Hostess. Okay, next is Jew. Jew का क्या मीनिंग क्या होता है? यहाँ पे ज्यू का मीनिंग हो गया यहूदी, यानी कि एक तरह का जो जाति था that one यहूदी। तो अगर ज्यू में मेल है तो ज्यू, और अगर फीमेल में आ जाती है तो ज्यूएस। नेक्स्ट है लायन। लायन का क्या चेंज, चेंज हो जाएगा? Lioness in the female version. Next word is patron. Patron का क्या चेंज हो जाएगा? पैट्रनेस। ओके डन। अब हम लोग आगे थोड़ा चलते हैं। पियर। पियर का क्या हो जाएगा? पियरस। पियर का मीनिंग होता है कि जो मतलब हम लोग के पूर्वज या कोई जैसे कि शेक्सपियर है ना, वो पियर है आजकल के जो राइटर है, जो वर्कर है इंग्लिश के क्षेत्र में, उन सब के लिए। ये हो गया पोएट। पोएट का क्या हो जाएगा? पोएटेस चेंज हो जाएगा। Next word is priest. Priest मतलब हम लोग को पता ही है, पुरोहित यानी कि पंडित। इसका क्या हो जाएगा? Priestess. Another is prince. Prince का क्या चेंज हो जाएगा? Princess. Next word is prior. Prior का क्या चेंज हो जाएगा? Prioress. Next is prophet. Prophet का क्या हो जाएगा? प्रोफेटेस। अब नेक्स्ट is shepherd. Shepherd का क्या चेंज हो जाएगा? सेफर्डेस। सेफर्ड मतलब होता है जो भेड़ बकरियों को जो है मतलब चरवाहा। Okay, in one meaning it's called चरवाहा। Next is viscount. Viscount का क्या चेंज हो जाएगा? विस्काउंटेस। तो यहाँ पे कुछ रूल थ्री से रिलेटेड कुछ स्पेसिफिक वर्ड्स थे जिसका मैंने mesculine से feminine में चेंज करके बता दिया, और कुछ ये सब जो है हमेशा याद रखने वाला और भूल जाने वाले भी वर्ड्स है। तो I hope आप लोगों को इस रूल थ्री का कंटेंट पसंद आया हो और साथ ही साथ इस चेंज ऑफ जेंडर का भी। इसके बाद मोर फोर रूल्स हैं जो कि मैं इसके नेक्स्ट वाले वीडियो में बताऊंगी। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और डेली नए अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.